तो जब भी आपको चाय के साथ कुछ टेस्टी और चटपटा से स्नैक्स बना के तैयार करना हो तो इस तरीके से आप soyabean के pakode बना के चाय के साथ एंजॉय कर सकते हो। ये पकोड़े बहुत ही ज़्यादा आसान है बनाना और काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होते हैं। या फिर आपके घर में अचानक मेहमान आ गए और आपके पास बिस्किट नमकीन ख़त्म हो चुकी है, कुछ समझ में नहीं आ रहा चाय के साथ मेहमानों को क्या देना है, तो उस समय पे ये पकोड़े बना के आप तैयार कर सकते हो, मेहमानों को सर्व कर सकते हो, चाय के साथ दे सकते हो। इसे बनाना बहुत आसान है, जितना टाइम तुम्हारी चाय बनने में लगेगा ना उतने उससे पहले तो ये पकोड़े बन के तैयार हो जाएंगे। इसे बनाने में काफ़ी कम समय लगता है। तो चलिए बनाते हैं। तो यहाँ पर हमने एक बर्तन में पानी लेके इसमें soyabean डाल के गैस पर रख दिया है और इसे ना दो से तीन बॉईल आने तक गर्म करेंगे पानी को। उससे क्या होगा, soyabean है ना पानी में सॉफ्ट हो जाएगी गर्म पानी में और इसका साइज़ फूल के डबल हो जाएगा। तो यहाँ पे soyabean आना है दो से तीन बॉईल हमने कर लिया है, पानी को बॉईल कर लिया है तो अच्छी तरह नीचे उतार के इसे ठंडा करेंगे। जब तक soyabean ठंडी होगी यहाँ पे कुछ मसाले पीस के तैयार कर लेते हैं। तो मिक्सी जार में हमने यहाँ पे दो चम्मच लिया है साबुत धनिया, एक चम्मच यहाँ पे ग्रीन सौंफ डाली है साबुत, और साथ में तीन चार ग्रीन मिर्च लिया है और आठ दस लहसुन की कलियाँ डाल देंगे छिलके के साथ। छिलके को निकालना नहीं है, इसका ना बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। तो ढक्कन लगा के अब इन मसालों को ना दरदरा सा पीस के तैयार कर लेंगे। तो मसाले यहाँ पे जो ड्राई मसाले हम पीस रहे हैं ना, बिना पानी डाल के पीसना है इसे। और ये देखिए काफ़ी ज़्यादा मैंने इसे दरदरा रखा है, एकदम ज़्यादा फाइन नहीं करेंगे। तो अब इसे एक बर्तन में निकाल देंगे और इसी मिक्सी जार के अंदर यहाँ पे डालेंगे कुछ करी पत्ता डाल देंगे और साथ में soyabean डाल के पीस लेंगे। तो soyabean को यहाँ पे पानी से निकाल के उस पानी को हाथों से ना दबा के निचोड़ लेंगे पहले, उसके बाद में पीसना है। थोड़ा बहुत पानी अगर रह भी जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, पर हो सके तो पानी को यहाँ पर हाथों से अच्छी तरह दबा के निकाल देना है। तो करी पत्ता और soyabean को थोड़ा सा यहाँ पर दरदरा सा पीसेंगे, इसे भी ज़्यादा फाइन नहीं करेंगे। बस मिक्सी को चार से पाँच बार मिक्सी को रोक रोक के चलाएंगे, उसमें ये तैयार हो जाता है। लीजिए soyabean को भी हमने पीस लिया है और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा जो करी पत्ता हमने डाले थे ना, उसके पत्ते यहाँ पर पूरी तरह फाइन नहीं हुए क्योंकि इसे हमने दरदरा पीसा था। तो इसे भी यहाँ पे जो मसाले ड्राई हमने तैयार किए थे पीस के, उसमें ही डाल देंगे। चलिए यहाँ पर हमने इसे डाल के तैयार कर लिया। अब इसमें कुछ और बाकी चीज़ें ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पे स्वाद के अनुसार हमने नमक डाल दिया है, थोड़ा सा धनिया पाउडर डाला है आधा चम्मच, थोड़ी सी हल्दी, एक टेबल स्पून इसमें रेड मिर्ची पाउडर डाल दिया है और साथ में डालेंगे थोड़ा सा भुना हुआ जीरा। भुने हुए जीरा के ना बहुत ही बढ़िया महक आती है। ये देखिए, तो ज़्यादा नहीं डाला हमने, एक टेबल स्पून डाला है। गरम मसाला डाल देंगे।
और आप डालेंगे इसमें थोड़ी सी हींग। हींग से काफ़ी बढ़िया रिजल्ट मिलता है, ये जो नाश्ता बनता है ना इसमें काफ़ी बढ़िया खुशबू आती है। तो हींग का यहाँ पे एक पिंच का जितना इस्तेमाल किया है। बारीक काट के हरा धनिया डाल देंगे, लीजिए। और साथ में डाल देंगे इसमें चने का बेसन। करीबन चने का बेसन हमने लिया है चार चम्मच का जितना। तो अब इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट एक चम्मच, एक चम्मच डाल देंगे अमचूर पाउडर। तो आपके पास अमचूर पाउडर है तो वो ले सकते हो एक चम्मच, नहीं तो चाट मसाला यहाँ पे डाल सकते हो। अगर वो भी नहीं है, चाट मसाला भी नहीं है, तो नींबू का जूस निकाल के एक चम्मच वो डाल सकते हो। फिर इन सारी चीज़ों को ना हाथों से बढ़िया मिक्स कर लेंगे बिना पानी डाले हुए। अगर आपको पानी की ज़रूरत पड़े तो यहाँ पे थोड़ा सा छींटा मार के इसे मिक्स करके तैयार कर सकते हो अगर ज़रूरत पड़े तो। तो हमने तो पानी इसमें नहीं डाला है और ऐसे ही इसे बढ़िया मिक्स कर लिया, क्योंकि ऑलरेडी जो सोयाबीन होती है ना उसके अंदर थोड़ा बहुत पानी रह जाता है, तो उसी के साथ में हमने इसे मिक्स कर लिया है। तो चलिए पकौड़े बना लेते हैं। तो पकौड़े बनाने के लिए यहाँ पर हमने कढ़ाई में तेल पहले से डाल के गैस पर रख दिया था और तेल से धुआँ आ रही है, अच्छी तरह गर्म हो चुका है तेल। तो अब मीडियम साइज़ के है ना छोटे छोटे इसके पकौड़े बना के तेल में डालते जाएंगे और फ्राई करके तैयार कर लेंगे। वैसे तो पकौड़े का साइज़ आपके हिसाब से यहाँ पे छोटे या बड़े हिसाब से बना सकते हो, आपके हिसाब से जैसे भी आपको पसंद है। पर इस तरह जब मीडियम साइज़ के पकौड़े बना के तेल में डालेंगे ना तो अंदर तक अच्छे से ये सिक जाएगी और एकदम गोल्डन सा क्रिस्पी होने तक इसे फ्राई करके तैयार कर लेंगे। तो आज का जो मौसम था ना वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा था, एकदम पकौड़े और चाय के साथ एंजॉय करने का ही था, क्योंकि कुछ देर पहले बारिश होके रुकी थी और हवा चल रही है और अभी भी बारिश का सा मौसम हो रहा है, कुछ देर बाद में आ भी सकती है बारिश। और बच्चे है ना स्कूल से आने वाले थे क्योंकि साढ़े चार बज रहे थे और मैंने उसी समय पे ये चाय और पकौड़े तैयार किए थे। वैसे तो मेरे बच्चे है ना सब्जी में ये सोयाबीन की सब्ज़ी नहीं खाते हैं, पर आज मैंने ना सोयाबीन के पकोड़े बना के तैयार किए और किसी को पता भी नहीं चलेगा कि हमने सोयाबीन से बना के तैयार किए हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। वैसे मैंने कई बार बना चुकी हूँ इस तरीके से और बिल्कुल भी पता नहीं चलता उनको कि हमने सोयाबीन के पकोड़े बनाए हैं। नहीं तो वह ऐसे अगर मालूम हो जाता है तो वो सब्जी वगैरह हम नहीं खाते, तो मुझे लग रहा था कि वो पकोड़े भी नहीं खाएंगे, पर इतना ज़्यादा उनको पसंद आया कि इसी तरीके के पकोड़े की डिमांड बार बार में मुझे हमेशा जब भी पकोड़े बनाती हूँ तो बस वही बोलती मम्मी उस तरीके से पकोड़े बना के तैयार करना जैसा पहले बनाया था आपने। तो यहाँ पर ना जितने भी पकौड़े हमने कढ़ाई में डाली थी वो बढ़िया से क्रिस्पी होने तक बढ़िया फ्राई कर लिए अलटते पलटते हुए, और अब इसे ना प्लेट में निकाल लेंगे और दूसरा बैच भी इसी तरह बना लेंगे। तो आपके भी घर में अगर कोई सोयाबीन इस तरह सब्जी वगैरह में खाना पसंद नहीं करते हैं और किसी को पसंद नहीं है तो मेरे तरीके से सोयाबीन के इस तरह पकौड़ी बना के स्नैक्स तैयार कर सकते हो। बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा और बिल्कुल पता भी नहीं चलेगा कि हमने सोयाबीन से बना के तैयार किए हैं। और चाय के साथ इसे बना के एंजॉय कर सकते हो या फिर टमाटर केचप, पुदीना की चटनी, धनिया की चटनी, किसी भी तरह इसे बना के आप इंजॉय कर सकते हो। सभी के साथ में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं ये।
तो दूसरा बैच भी हमने डाल दिया है, इसे भी है ना अलटते पलटते हुए उसी तरह फ्राई कर लेंगे जैसा फ़र्स्ट वाला बैच हमने बना के तैयार किया था। बस वैसे ही इसे फ्राई करेंगे और गैस की फ्लेम थोड़ा मीडियम रखेंगे, हाई नहीं रखेंगे। और मीडियम पे इसे ना एकदम क्रिस्पी सा गोल्डन कलर आने तक हमने फ्राई कर लिया है। तो लीजिए दूसरा बैच भी यहाँ पर तैयार हो गया, इसे भी निकाल लेंगे प्लेट में। और एक तरफ हमने चाय बनने के लिए रख दिया था और हमारी चाय भी यहाँ पर तैयार हो गई। जितना टाइम चाय बनने में लगता है उससे पहले ये पकौड़े बन के तैयार हो गए हैं। और लीजिए अब इसे ना साफ़ कर लेंगे। तो आशा करती हूँ आज की हमारी ये soyabean की पकौड़े की रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद भी आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दे और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके सब्सक्राइब कर दे। चैनल पर अगर नए हो, पहली बार देख रहे हो तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिए। और ये देखिए गर्मा गर्म चाय के साथ पकौड़े तैयार हो गए। तो आप इसे कब बना रहे हो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। Bye bye.